Hey guys welcome back Ranch Simulator के एक फ्रेश एपिसोड में आप सभी का स्वागत करते हैं। गाइस लास्ट एपिसोड में हम लोगों ने बनाया था ये बिगेस्ट पिग फार्म। हालांकि इसमें काफी सारे बच्चे हो चुके हैं, देख सकते हो भाई काफी ज्यादा बच्चे हो चुके हैं और कितने क्यूट क्यूट से है। अभी तो और होंगे बच्चे। वैसे देखोगे एक फीमेल ये है और एक और फीमेल ये है, ठीक है, दो फीमेल है बट एक मेल है ये। अब इस मेल की मेरे को पता नहीं क्यों रिक्वायरमेंट हो नहीं रही, तो मैं सोच रहा हूँ इसको मार देते। अब इसकी रिक्वायरमेंट है नहीं तो जबरदस्ती इसको लेके क्यों घूमे, क्योंकि ये सिर्फ खाना खाता रहेगा और कुछ काम नहीं है इसको, बस कुछ काम नहीं है। और ये पापा तो बन चुका है पहले ऑलरेडी, अब कितने पापा बनेगा और जो बाकी बच्चे उनको भी मौका मिलना चाहिए। क्या मतलब कि मैं गंदी बातें कर रहा हूँ। चलो इसको भी खत्म कर देते हैं, भागा दौड़ी करेंगे, करने दो। बहुत सारा मीट मिल, ओ अबे काफी मीट मिल गया यार, नाइस। बट इसको अभी नहीं बेचूंगा, मेरे को कूलर्स लेने जाना है तो वो सारी चीज बाद में ले आएंगे फिलहाल तो। और हाँ कुछ चीजें और भी मेरे को तुमको बतानी है, क्योंकि देखो अभी ranch को ना थोड़ा सा सही करना है। अभी तो ranch क्या है, पैसे के लिए मैं इधर उधर भाग रहा था, बाकी कुछ कर नहीं रहा था। बट अब ranch को UPDATE करने का टाइम आ चुका है। मेरे को गाड़ियां परचेस करनी है, मेरे को कूलर्स परचेस करनी है, मतलब काफी चीजें करनी है। वो सारी चीजें करूंगा तब जाके ranch को सही से कर पाऊंगा, मैनेज कर पाऊंगा। और मेरे पास अभी खाने के नाम पे कुछ भी नहीं है, मतलब फीडर तो मैंने उधर लगा दिया, बट मेरे यहाँ पे जो काऊ है, जो मुर्गियां है, इनके लिए खाने के लिए एक्चुअल में कुछ नहीं है। देख रहे हो खाना खत्म हो चुका, खाना कहीं पे भी नहीं है। तो मेरे को खाना लेने भी जाना है। और यहाँ पे मैंने एक हिरन मार के रखा है, तो फटाफट से इसको पहले स्किन कर लेते हैं। और हाँ मैं बताना क्या चाह रहा था कि यहाँ पे देख सकते हो मैंने एक बाउंड्री बनाना स्टार्ट कर दी है, वो एक बाउंड्री दिख रही है। तो यहाँ पे मेरे कुछ फार्म्स यहाँ आने वाले हैं, कुछ फार्म्स वहां आने वाले हैं। जो बड़े फार्म होंगे वो उस साइड रहेंगे, जो छोटे फार्म है वो सारे के सारे इस साइड रहेंगे, और फैक्ट्री सारे इधर की इधर होने वाली है। हालांकि पहले मैंने सोचा था कि यहाँ पे काऊ वाला जो अपना पूरा फैक्ट्री बनाने का सोचा था, बट इसको मैं शिफ्ट करके इस साइड करने वाला हूँ, पूरा का पूरा एक कोने से यहाँ से लेकर आने वाला हूँ, पूरा का पूरा सेटअप रेडी करने का सोच रहा हूँ। कॉर्नर टू कॉर्नर चलाऊंगा जिससे कि ये थोड़ा सा क्लीन लगे, बीच वाला एरिया ज्यादा क्लीन दिखने को मिले, तो उस हिसाब से मैं सोच रहा हूँ। और मैं अभी सोच रहा हूँ कि जो पिग वाला ये बान, पुराना वाला बान, इसको अब तोड़ दिया जाए, क्योंकि इसका कोई यूटिलाइजेशन है ही नहीं, एक्चुअल में कोई यूटिलाइजेशन है नहीं, तो जबरदस्ती यहाँ पर रख के कोई फायदा है नहीं। और हाँ भाई आज अपने दूध वूध भी निकालना है, काफी चीजें हैं जो आज करनी है। और हाँ लास्ट एपिसोड में जो ऑयल रिग है जिससे हमने काफी ज्यादा पैसे कमाए, तो मेरे को एक और ऑयल रिग ढूंढना है, मतलब जहां पे मैं ऑयल रिग लगा सकता हूँ तो वाला लैंड ढूंढना है, तो उसके लिए अपने को चलना है, वहां पे जाके ऑयल्स को सेल आउट भी करेंगे, वो काम भी हो जाएगा। पहले तो जाके मेरे को थोड़ा सा खाना लेकर आना है, क्योंकि भैया इस साइड मेरा कोई भी फीडर नहीं है। ऑलराइट, तो ये वाला पार्ट पूरा क्लीन कर चुका हूँ, ये थोड़ा सा अच्छा लग रहा है, अब थोड़ा बेटर लगने लगा है। और यहाँ पे क्या रखा है, इसको भी हटा देता। ऑलराइट, तो इसको भी हटा देते। ओ एक मिनट, यहाँ पे साफ सफाई कर सकते हैं क्या? ये मुझे नहीं पता था। चलो मैं थोड़ा सा देखता हूँ, यहाँ पे साफ सफाई कर सकते हैं। यस, इसको हटा देता हूँ, इसको को इसको। एक्चुअल में क्या है ना, ये वाली जगह को मेरे को थोड़ा सा है ना स्टोर रूम जैसा बनाना है, इस कारण से मैं वेट कर रहा हूँ कि इसको थोड़ा सा स्टोर रूम जैसा बनाना है, तो क्लीन करके रखता हूँ। ये क्लीन हो गया है। अब ये स्टोर रूम के हिसाब से काफी अच्छा दिख रहा है, स्पेशली स्टोर रूम के हिसाब से सोच रहा हूँ कि इसको स्टोर रूम ही बनाऊंगा। एंड जब तक मैं काम करता हूँ, जितने भी प्लैंक्स है ना इनको फटाफट उठा के एक साइड रख देता हूँ, और फिर फटाफट से चलते खाना लेने के लिए। मेरी मुर्गियां नहीं तो मर जाएगी, मैं नहीं चाहता कि मेरी मुर्गियां मरे, बिल्कुल भी नहीं मरे, क्योंकि भाई बड़ी मुश्किल से मुर्गियां है। तुम लोग बोल रहे थे एक रोस्टर चिकन लेकर रोस्टर चिकन लेकर आ जाओ तो यहाँ पे बच्चे होने लगे। बट मैं अभी सोच रहा हूँ चिकन मतलब रोस्टर चिकन नहीं लाता हूँ क्योंकि मेरे को अंडे की रिक्वायरमेंट है चीज़ प्रोडक्शन के लिए। तो उसको फुलफिल करने के लिए मैं अभी के लिए रोस्टर चिकन नहीं ला रहा हूँ, नहीं तो मैं ले आता कब का। वो मुझे पता है कि रोस्टर चिकन लाने से बच्चे होना स्टार्ट हो जाते हैं, बट अभी नहीं करना है इसलिए, नहीं तो मैं कर देता, बहुत पहले कर देता। एक्स्ट्रा मुर्गियां करके करूंगा क्या अभी? एक्चुअल में क्या है, जितनी ज्यादा मुर्गियां उतनी ज्यादा लैग। अगर मैं इसको मेंटेन करके नहीं चलूंगा तो आगे जाके बहुत दिक्कत होगी। और अभी तक जितनी मैंने कम्युनिटी पोस्ट पढ़ी है उसमें बाकायदा मेंशन्ड है कि यहाँ पे जो एक्स्ट्रा पिक लेकर आते हैं ना, उसका जो इशू है ना वो अभी तक खत्म नहीं किया है। जो पहले होता था ना कि ज्यादा पिक हो गया तो पूरा सर्वर लैग करता है, वो अभी भी फिक्स नहीं हुआ है, वो अभी भी वहीं पर है। तो मैं वो रिस्क इनिशियल में नहीं लूंगा, भले बाद में जाके जब एक लिमिट के बाद अपन सारी चीजें कर लेंगे तो उसके बाद जाके अपन वो कर सकते हैं। चलो ये वाला काम तो हो चुका है। मैं काम करता हूँ, पानी देख लेता हूँ, यहाँ पे पानी एक बार देख लेता हूँ, सब जगह पानी प्रोवाइड कर देता हूँ। फिर खाना लेने चलते, फटाफट से खाना लेने चलते हैं। और पहले मुर्गियों को खाना देंगे क्योंकि मोस्ट प्रॉब्ली शायद ये मर ना जाए। वैसे खाने का मीटर इनका ठीक ठाक ही है, ठीक ठाक है, मतलब एवरेज है, उतना भी ज्यादा नहीं है बट ठीक है। ऑलराइट, तो पानी इधर भर देते हैं एंड इधर गाय वाले में भी थोड़ा सा पानी भर देते हैं। अरे यहाँ पे लाइट क्यों बंद है अभी, ये लगा दो ना फटाफट से। और मेरे को काफी चीजें भी करनी है, चलो इसको भी फिल कर देते हैं। चलो गाइस लगभग ये वाला काम तो हो चुका है। अभी थोड़ी सी दोपहर हुई है, कहा गई मेरी बग्गी, बग्गी लेके चलते और फटाफट से लेकर आते थोड़ा सा खाना, क्योंकि खाना नहीं है मुर्गियों के पास। ऑलराइट गाइस, हम लोग आ चुके हैं जनरल स्टोर, जहां से हमको थोड़ा सा फूड लेना है। तो मैं क्या सोच रहा हूँ, एक दो तीन चार, चार ले लेता हूँ फिलहाल के, पांच ले लिया बट मेरे को चार लेना है। चार से मेरा काम हो जाएगा अभी के लिए, जब तक मैं नया फार्म नहीं बनाता हूँ। नया फार्म में थोड़ा सा मैंने सोचा कि क्या करना है, मतलब थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि अभी ज़्यादा गिच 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 ना हो, थोड़ा सा मतलब खाली खाली एरिया रहे, तो उस हिसाब से मैं सोच रहा हूँ थोड़ा डिज़ाइन, समझ रहा हूँ, थोड़ा सा वैसा डिज़ाइन सोच रहा हूँ। और एक काम करता हूँ ना, जेरी कैन को सही से लगा देता हूँ, ये नहीं तो प्रॉब्लम करेगा दूसरे जो मैं लेकर आऊँ ना। अरे यार इसको खोलना पड़ेगा। और तो इसको फटाफट से जमा देते हो, और इसको भी मैं फटाफट से जमा देता हूँ। एक मिनट, एक और लगा देता हूँ। This is perfect, I think this is perfect. इतने में तो देखो मुर्गियाँ नहीं मरेगी, और काऊ के लिए तो मैं पूरा व्यवस्था कर ही दूंगा। उनके लिए ग्रीनरी थोड़ी सी स्टाइलिश तरीके से लगाएंगे अपन, थोड़ा सा ध्यान से लगाएंगे, और काव और जो मुर्गियाँ है उनको इक्वली खाना मिलना स्टार्ट हो जाए, तो मैं अभी ऐसा सोच रहा हूँ। और अब मेरे पास पैसा आ चुके हैं, तो अब मैं जो मुर्गियों का जो मतलब जो कुक है उसको मैं ये बेसिक वाला नहीं रखूंगा, उसको मैं अपडेट करने वाला हूँ। और यहाँ पे है ना, मैं अभी थोड़ा सा है ना यहाँ पे थोड़ा सा चेंज करने वाला हूँ, क्योंकि मेरे को जनरल स्टोर से आने जाने में प्रॉब्लम हो रही है, तो उसको मैं ओवरकम करने के लिए सोच रहा हूँ थोड़ा सा एरिया छोड़ दूंगा कंस्ट्रक्शन वाला, बाकी चीज़ तो सब सही है। चलो मुर्गियों फटाफट से खाना खा लो, तुमको खाना प्रोवाइड कर दिए, खाना खाते रहो। तो मैं अभी यहाँ पे खाना रख देता हूँ फिलहाल के लिए, अभी के लिए। अभी हम जा रहे हैं ऑयल रिग पे, और उससे पहले हम थोड़ा सा तेल भर लेंगे, क्योंकि ऑयल रिग में हमको तेल भरना पड़ेगा और पता नहीं वहाँ पे कितना ऑयल जनरेट हो चुका है। उसके अलावा मैं चेकआउट करता हूँ क्या एक और ऑयल रिग लगा सकते हैं कि मेरे को थोड़ा सा फाइंड आउट करना है। लास्ट एपिसोड में मैं ग्रैनी के उधर गया था तो बट उधर नहीं लगा सकते, तो मेरे को लगता है शायद मेरे को वही अंकल के पास जाना है जो बेसिकली ट्रेजरी का पूरा पैसा देते हैं, मतलब ट्रेजरी ढूंढ के दो तो पैसा देते, तो मैं उस वाले एरिया में जाने का सोच रहा हूँ। ऑलराइट गाइस, सारे का सारे मैंने तेल ले चुका है, दोनों को दोनों चेरी कैन फुल हो चुके हैं।
अब सीधे अपन जा रहे हैं अपने ऑयल रिग के पास एंड वहाँ जाके अपन चेकआउट करते हैं कितना उसमें तेल लगने वाला है, तो उतना अपन तेल पुटअप कर देंगे और उसके सीधे चलेंगे अपन एक और जगह फाइंड आउट करने के लिए जहाँ पे ऑयल रिग लगा सके भैया, क्योंकि एन नंबर ऑफ कमाई हो रही तो भाई कौन ही छोड़ेगा, तो हम भी नहीं छोड़ रहे, तो फटाफट से चल रहे। चलो चलने दो इसको, मैं जब तक थोड़ा सा इसको फिलअप कर लेता हूँ। बहुत तेल जनरेट हुआ होगा, बहुत ज़्यादा। एक ये, एक इसको, ठीक है, ये दो जनरेट हो गया है, ये तीन, चलिए ये भी जनरेट हो गया, को भी डाल देते फटाफट से, ये भी जनरेट हो गया। बहुत जनरेट हुआ होगा। अगेन अगेन दस हज़ार का गल्ला है, बट ये दस हज़ार दस हज़ार नहीं करेंगे यार, अपने को दस की जगह बीस भी करना है, मतलब ज़्यादा चाहिए अपने को तेल, बहुत ज़्यादा तेल चाहिए। तो फिलहाल तो एक काम करते हैं अपन, जितना यहाँ पे बैरल्स है सारे के सारे फिल कर लेता हूँ, ठीक है, फुल हो चुका है। आई थिंक ये वाला जेरिकन पूरा खाली हो चुका होगा, यस आई थिंक सो। क्या ये पूरा का पूरा फिल हो चुका है, ये लगा तो फिफ्टी कर देता हूँ at least, forty six, forty seven, forty eight, forty nine, fifty. चलो तेल पूरा फुल हो चुका है, ये चलने दो, इसको खाली वाले को मैं रख लेता हूँ। तेल मैं आके बेचूंगा, मेरे को थोड़ा सा फाइंड आउट करना है थोड़ा सा, और वैसे भी शाम का समय हो रहा है, थोड़ी देर में रात हो जाएगी, तो मैं सोच रहा हूँ फटाफट से एक और ऑयल रिग कहाँ लगा सकते हैं वो फाइंड आउट करते हैं। मैं एक जगह ढूंढ चुका, अब मैं चाह रहा हूँ ये अंकल वाले बेस पे, क्योंकि यहाँ पे मोस्ट प्रॉब्ली मिलने का चांसेस काफ़ी ज़्यादा है। तो लेट्स गो, पहले फाइंड आउट करते हैं, और अगर मिलता है तो लगाने का ट्राई करेंगे, क्या क्या मटेरियल लगेगा वो सारे के सारे चीज़ पर लगाने का ट्राई करेंगे। तो देखो एक ऑयल रिग मैं यहाँ लगा चुका हूँ और मोस्ट प्रॉब्ली यहाँ पे एक आध होनी चाहिए, मोस्ट प्रॉब्ली, मोस्ट प्रॉब्ली बोला, आई एम नॉट श्योर। तो यहाँ पे I think so yes it is a black soil, तो यहाँ मेरे को लगाना पड़ेगा गाइस, यहाँ मैं लगा सकता हूँ, बट राइट नाउ मेरे पास बुलेट है। एक मिनट, यहाँ पे वो भाग गया क्या? यस भाग गया, चलो कोई नहीं, भाग गया तो अच्छी बात है। फटाफट से इधर अपन एक ऑयल रिग लगा लेते हैं। चलो एक बार मार का, मारने का ट्राई करते हैं, इसको मार देता हूँ। एक दो तीन चार, अबे कितना खाता है गोली। चलो अब मरा फाइनली। चलो हम लोगों ने <laughs> बियर को मार दिया, बट उसको मैं बाद में स्किन करके ले जाऊंगा। फिलहाल तो एक काम करते हैं, इसमें चलते ऑयल रिग यहाँ लगा देते भाई। यहाँ पे भी तो व्यवस्था है, मेरे को ये ध्यान क्यों नहीं दिया, मैं पूरा जगह ढूंढ लिया। एंड यहाँ पे भी अपन एक ऑयल रिग लगा सकते हैं। यस, तो इसमें क्या क्या लगने वाला है, अगेन मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। यहाँ पे लगेगा कॉन्क्रीट एंड मेटल, तो फटाफट से कॉन्क्रीट और मेटल ले आएंगे। वैसे टाइम लगभग हो तो चुका है, बट उससे पहले मैं सोच रहा हूँ ना थोड़े से मीट लेके चलते हैं। ये वाले जो मीट्स है, एक मिनट, और भालू है क्या? नहीं, एक ही भालू है। चलो इसको ले चलते हैं, इसको स्किन कर लेता हूँ मैं, एंड इसकी जो मीट्स है इसको ले चलते हैं और इसको सेल आउट कर देते हैं। जहाँ से पैसा मिला है वहाँ से पैसा बटोरो। एक आध भालू होंगे तो होन तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। चलो भाई, यार लाइट काफ़ी कम नहीं लग रही, रुक जाओ हल्का सा गामा बढ़ा दो मेरे को। Okay this is, this is perfect, I think two gamma is perfect. Alright, तो जितने मीट्स है ये भी रख लिए अपन ने, और सीधे चलते हैं ऑयल्स को सेल करते हैं। और इसको ऑयल्स को भी नहीं सेल कर पाएंगे यार, टाइम तो हो ही गया।
गाइस मैं सोता हूँ, फिर आप लोग से मिलता हूँ। ऑलराइट गाइस, हमारी गुड मॉर्निंग हो चुकी है और हम अगेन ऑयल रिग के पास ही उठे हैं। तो एक फटाफट से चलते हैं, पहले तो ये मीट्स को सेल आउट करते हैं, उसके बाद एक काम करता हूँ ना मैं, आ, चलो मीट को सेल करके आते हैं। दो मिनट दो गाइस, दो मिनट दो, फटाफट से सेल करके आते हैं, फिर बैरल्स को अपन सेल आउट करते हैं और मैं थोड़े से मेटल एंड कॉन्क्रीट लेकर आते हैं, क्योंकि कमॉन यहाँ पे क्या टकरा रहे यार ये लोग। <laughs> हाँ, मेटल एंड कंक्रीट लेकर आते हैं और दूसरी जो ऑयल रही है उसको लगाना स्टार्ट करते। गजब पैसा होने वाला भाई, गजब पैसा, मतलब पैसा ही पैसा होने वाला है, अंधा पैसा जिसको बोलते हैं ना वो होने वाला है। इन मीट्स को बेच देता हूँ क्योंकि वाइल्ड मीट को उतना कुछ प्राइस मिलता नहीं है, तो मैं इसको लेके बर्गर किंग नहीं जा रहा, नहीं तो मैं अभी तक चला जाता भाई, मजाक नहीं कर रहा हूँ, चला जाता। सेल करते हैं एंड वाइल्ड मीट सेल कर देता हूँ, दैट्स इट. इतना ही मिलना है मेरे को मालूम था। साठ डॉलर भाई चार मीट के, उससे ज्यादा तो गोली बर्बाद होगी मेरी। Okay okay okay, let me let me let me let me मेरे को मेटल एंड कॉन्क्रीट दोनों ही चाहिए, तो मैं उतना ही ले जाता हूँ। एक बार देख ले तो कितना है, बीस बीस चाहिए ना, आराम से हो जाएगा, रुक जाओ आराम से उठा लूंगा। फटाफट से अपन परचेस करते हैं। ओके कितने चाहिए कॉन्क्रीट? कॉन्क्रीट चाहिए बीस, एक दो तीन चार, ठीक है, दिस इज गुड, बीस, हाँ चार, ठीक है, इतने में तो मेरा काम हो जाएगा। अपना एक ऑयल रिग और लग जाएगा, मैं वहां पर जाकर तेल भर दूंगा, वो चालू हो जाएगा एंड उसके बाद अगली बार ऑयल सेल करेंगे भर के, पता नहीं कितने भर के सेल करेंगे, बट बहुत ज्यादा भर के सेल करेंगे, बहुत ज्यादा हो जाएगा। और मैं सोच रहा हूँ चलते चलते यार, ठीक है अपने पास ये बग्गी है, बट मेरे को बग्गी में पसंद नहीं आ रहा, बिल्लो buggy is not that great, so I thought कि चलो एक पिकअप लिया जाए। क्या बोलते हो गाइस, एक पिकअप और हो जाए तो मजा ही आ जाए। पिकअप चाहिए और थोड़ा घर को रेनोवेशन करना है, क्योंकि उधर वाला एरिया में मेरे को काम बहुत सारा करना है, कुछ चीजें मेरे को रेडी करनी है और उसको फिर अपन अगले एपिसोड में पूरा कंप्लीट करने वाले हैं। तो मैं एक सोच रहा हूँ ब्लू प्रिंट रेडी करके रख देता हूँ, जिससे कि अपने को अंदाजा हो जाए कि करना क्या है, क्या क्या चीज अपनी पेंडिंग बची है, तो सारी चीज करने वाले हैं। काउ के लिए तो पूरा का पूरा मैंने सेट करके रखा है कि भाई काउ के लिए अपन पूरा फैक्ट्री के हिसाब से बनाएंगे। जैसे मैंने लास्ट रेंज पे बनाया था उससे थोड़ा सा डिफर करने वाला, थोड़ा सा थोड़ा सा डिफर करेंगे, सारी चीजें मैनेजेबल रहे स्टार्टिंग से। जैसे उस वाले रेंज में था पूरा स्टार्टिंग से फुल्ली मैनेज था, वैसा ही अपन करने वाले, जिससे कि हर चीज एक परफेक्टली बैलेंस हो। कम ऑन, ये फिर से ग्लिच हो गया भाई। इस कैसा ग्लिच है भाई ये गेम। अबे मैं अपने रेंच पे पहुंच गया। ऑलराइट गाइस, चलो मैं वहां तक पहुंचता फिर मिलता हूँ। कम ऑन यार, ये तो पंगाई थी है भाई। हम पहुंच चुके हैं अपने लोकेशन में और यहाँ पे बियर दिख रहा है भाई, थोड़ा संभल के काम करना पड़ेगा मेरे को लग रहा है यार। इस जगह पे क्यों दिया यार मेरे को, बट एनीवे चलो अपना एक और ऑयल रिग लग रहा है, एक और ऑयल रिग, और ये फाइनली रेडी हो चुका है। इसमें सिर्फ तेल फिलअप करना है, तो फटाफट से तेल को फिल कर देते। कहाँ से फिल होगा? अरे कम, आ, ये दिखा ना, ये भरेगा। ओके इस, चलो भाई इसको भी चालू कर देते हैं। ऑलराइट, तो हमारे दो ऑयल रिग रख चुके हैं। अब होगा अपना असली पैसा जनरेट का मजा। इतना पैसा होगा ना, इतना पैसा होगा कि क्या ही बोलूं। चलो गाइस फटाफट से अब सेल करते हैं ऑयल ड्रम्स को और पैसा कमाना स्टार्ट करते हैं, और उसका चलते सीधे रैंच में और अपना काम को कंप्लीट करते हैं, क्योंकि अपने रैंच में काफी काम पेंडिंग है यार। उससे अच्छा सोच रहा हूँ यार, आज दिन बहुत अच्छा है तो क्यों ना एक पिकअप ले लिया जाए। क्या बोलते हो गाइस? मेरे को है ना अभी बग्गी में उतना मजा नहीं आ रहा, वो अनस्टेबल चल रही है गाड़ी, मेरे को चाहिए थोड़ी स्टेबल गाड़ी।
तो इस कारण से इस कारण से मैं सोच रहा हूँ कि you know मैं अपने आप को एक एक पिकअप तो गिफ्ट कर ही दे सकता हूँ भाई। ऑलराइट कहाँ रखी मैंने भाई बैरल्स ये रखी। चलो गाइस अब फटाफट से बैरल्स को सेल आउट करते हैं एंड लाखों कमाते वैसे तो लाखों तो नहीं, हज़ारों कमाते, ज़्यादा नहीं। ऑलराइट तब धीरे से उतरना पड़ेगा क्योंकि अब ग्लिच हुआ ना, मैं कहीं और नहीं जाना चाहता भाई। ग्लिच के कारण बहुत पंगे हो रहे हैं। एक्चुअल में काफ़ी ज़्यादा पंगे हो रहे हैं। मैं वो ग्लिच वाला पंगा नहीं चाहता भाई। बहुत टाइम वेस्ट हो रहा है यार, बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट हो रहा है सिर्फ़ वो ग्लिच के कारण। बट एनीवेज एक काम करते हैं, इसको फटाफट से लगा देते हैं और इसको सेल आउट करने चलते पैसा पैसा ही पैसा। ऑलराइट गाइस चलो अब इसको सेल करते हैं। भाई ये टोटल चार हज़ार डॉलर भाई कितना पैसा है भाई, भर के पैसा है। चलो गाइस सेल करते हैं and again four thousand dollar obviously बात है भाई, कितना पैसा हो रहा है देख रहे हो ऊपर भाई, सिक्सटीन थाउजेंड डॉलर में कमा चुका हूँ। चलो फटाफट से एक, एक काम करते हैं, ऑयल को फिल करते हैं और अगेन फिर से आते हैं और सेल करते हैं। दो राउंड और होगा अभी फिलहाल, दो राउंड और होने वाला है। और अब तो मेरे को ऐसा लग रहा है भाई बैरल्स और परचेस करने पड़ेंगे, देख रहे हो मतलब दो मैंने लगा दिया है ना ऑयल रिग, तो भाई ऐसा दब्बा के पैसा होने वाला है, दब्बा के पैसा होने वाला है भाई, मजा आने वाला है। चलो अब फटाफट से ये सारे ऑयल्स को और मैं फिल कर लेता हूँ और सेल आउट करते हैं। भाई रोक के आराम से फिर उतरेंगे, कोई हड़बड़ी नहीं, क्योंकि एक बार लैग होता है तो खतरनाक लैग होता है। चलो एक ड्रम ये हो चुका है एंड एक ड्रम ये हो चुका है। भाई बहुत ऑयल निकल रहा है भाई, बहुत ज़्यादा ऑयल निकल रहा है। एक ड्रम ये निकल रहा है, आई थिंक सो ख़त्म हो गया क्या? यस, अबे ज़्यादा नहीं निकला इस बार। शायद मैंने इस बार है ना आके तेल चेक नहीं किया, नहीं तो हर बार क्या है ना तेल चेक करता हूँ, इस बार मैंने तेल चेक नहीं किया। चलो एनी वेज ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, तेल भर के ले आऊँगा और फिर से डाल दूंगा। तो भाई इस बार ज़्यादा कमाई नहीं हुई यार, कुछ फिक्स किया क्या इन्होंने, पता नहीं भाई, कुछ हो सकता है। ऑलराइट, तो ये पूरा फिल कर लेते हैं एंड जितना ऑयल जनरेट हुआ कितना हुआ यार, ज़्यादा तो हुआ ही नहीं है, तीन ही हुए ड्रम। तो फटाफट से तीनों ड्रम को सेल करते हैं। और एक काम करता हूँ मैं पेट्रोल भी परचेस कर लूँगा, ड्रम को यहाँ पे रख देते हैं, उसके बाद पेट्रोल परचेस कर लेते हैं, क्योंकि भाई पेट्रोल लगने वाला है, अभी मशीन में लगने वाला है, घर पे भी लगने वाला है। तो एक काम करता हूँ, पहले तो इसको सेल आउट करते हैं, थोड़े बहुत और पैसे कमाते हैं और उसका सीधे चलते हैं तेल लेके सीधे अपने ranch में जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे अब अपना कोई भी काम नहीं बचा, जितना काम था अपन ने कर लिया है। ये एक मैंडेटरी पार्ट हो गया। बट यार ये चीज़ है ना, थोड़ा सा ranch के आजू बाजू होता तो मजा आता, बट मेरे को लगता है ये टाइम को ज़्यादा करने के लिए ranch वालों ने इसको थोड़ा सा दूर दूर रखा है। और मैं बता रहा हूँ ये सबको तुक्के में मिल रहा है, किसी को घर के पास मिल रहा है यानी ranch के पास मिल रहा है, किसी को जैसे मेरे को मिला वैसा, सबको अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट मिल रहा है। तो चलो ठीक है, अब इसको सेल आउट करते हैं फटाफट से एंड लेट्स सी अब कितना और जनरेट होता है। नहीं होता यार, मतलब सत्रह सौ, ठीक है। तो ओवरऑल देखोगे तो मेरे पास हो चुका seventeen thousand two hundred fifty three dollars. वैसे तो लास्ट एपिसोड में तुम लोग ने देखा ही होगा, मैंने काफ़ी ज़्यादा चीज़ें परचेस की थी, तो इस कारण से मेरे पास जो पैसे थे वो काफ़ी कम हो चुके थे। बट ठीक है, उसको हम ओवरकम कर लेंगे, काफ़ी जल्दी कर लेंगे। तुमको पता ही है अपन ओवरकम करने में काफ़ी एक्सपर्ट है ये सारी चीज़ में। और अपना यहाँ पे ऑयल वाला काम ख़त्म हो चुका है, अब अपन निकल रहे हैं सीधा तेल भरवाने के लिए, और तेल भरवा के सीधे हम जा रहे हैं ranch में। और ranch में जाके अब अपना मेन टास्क जो है ranch का वो कंप्लीट करना स्टार्ट करते हैं, क्योंकि काफ़ी चीज़ें अभी वहाँ पे पेंडिंग बची हुई है।
गायों के लिए परफेक्ट घर बनाना है तो उसके लिए मेरे को उस हिसाब से पूरा रेडी करना है। ऑलराइट, तो खाली कौन से है जेरी कैंस, इसको रख लेते हैं। यार तेल तो ऐसा लग रहा है ना भर भर के चाहिए, तो ठीक है। मतलब पहले क्या होता था ना, तेल की रिक्वायरमेंट ज़्यादा होती नहीं थी। मैं क्या सोच रहा हूँ ना, क्या अपन एक जो अपन तेल खरीदते हैं, तेल का टैंकर ही खरीद लिया जाए और घर पे रख दिया जाए। मेरे को ज़्यादा दूर तो भागना ना पड़े, सबको रेडी रखो, फटाफट से तेल भर के सीधे यहाँ आ जाएंगे। क्या बोलते हो, ये करें क्या? मैं सोच रहा हूँ। और एक ट्रॉला मैं सोच रहा हूँ ना यहाँ पे रख देता हूँ ऑयल वाले एरिया में, क्योंकि यहाँ पे ट्रॉला भर भर के अपन ऑयल जनरेट कर रहे हैं, तो ट्रॉला भरेंगे, एक बार में सेल करेंगे, फिर आएंगे, फिर ट्रॉला फिर से भरेंगे और फिर से सेल करके आएंगे। तो ये प्रोसेस कर सकते हैं। तो मेरे को एक और ट्रॉला खरीदना पड़ेगा, बट अभी नहीं, अभी तो पहले तो घर को रेडी कर लूँ, हटना रे। ऑलराइट गाइस, हम लोग आ चुके अपने ranch में। अब अपना काम है, सबसे पहले प्रायोरिटी में क्या है, अपने को बनाना है एक काव वाला जो फार्म अपन बना रहे हैं उसको पूरा का पूरा रेडी करने का, उसको शिफ्ट करने का समय आ चुका है। तो पहले या तो फिर मैं चिकन का पूरा बनाने का सोच रहा हूँ। पहले एक काम करते चिकन के बना लेते हैं, क्या बोलते हो गाइस? मैं सोच रहा हूँ तीन चिकन के बना लेते बढ़िया से, यहाँ पे एक लाइन से बनाएंगे। और उससे पहले मैं सोच रहा हूँ पीछे थोड़ी सी बाउंड्री में रेडी कर देता हूँ। वैसे बाउंड्री कुछ अच्छी खास दिख नहीं रही, उसको मैं थोड़ा सा रेडी कर देता हूँ। फटाफट से इसको रेडी करते हैं और उसके बाद की कहानी चालू करते हैं। और ये जो जेरी कैन है मैं इसको हटा देता हूँ, इसकी रिक्वायरमेंट है नहीं, यहाँ रख देते हैं और इसको भी यहाँ रख देते हैं। बस मेरे को भी खाना इधर ही देखना है, क्योंकि सुअर के उधर तो भाई दो सौ का मैंने फीडर पूरा का पूरा फुल करके रखा है, तो वहां पे मेरे को लोड लेने की जरूरत नहीं है। और ये जो काव है ये थोड़ी कम ही खाना खाती है, बट अब मेरे को चिकन को शिफ्ट करना स्टार्ट करना है। तो मैं काम करता हूँ, पहले बग्गी उठाते हैं एंड बग्गी लेके चलते हैं यहाँ पे, और अपने जो ट्रॉला है उसको लेकर आते हैं, क्योंकि इसमें ऑलरेडी बहुत सारी लकड़ियां रखी हुई है। तो चलो इसको लगाते हैं बराबर से अपनी गाड़ी में लगा लिया अपन ने, और इसको वहां पे ले चलते हैं और वहां की बाउंड्री बनाना स्टार्ट करते हैं। मैं सोच रहा हूँ यहाँ से ले चलता हूँ, क्योंकि यहाँ पे कुछ प्लैंक्स पड़े हुए हैं, तो इनको भी उठा लेते हैं। जबर से इनको क्यों बर्बाद करना, ये भी यूटिलाइज हो जाएंगे। यार ये अभी भी पता नहीं क्यों गेम हल्का हल्का ग्लिची है, मतलब थोड़ा सा और बेटर हो सकता था, बट ठीक है। एनीवेज हमारा काम है खेलना, हम तो खेलेंगे। ये भी लगा दिया, इधर भी थोड़ा सा प्लैंक लगा देते हैं, इधर भी थोड़े से प्लैंक लगा देते हैं, एंड इन सबको जाके अब बाउंड्री बनाना स्टार्ट करते हैं। ऑलराइट, तो फटाफट से गाड़ी बैठते हैं और सीधा अपनी बाउंड्री बनाना स्टार्ट करते हैं, क्योंकि अब मेरे को है ना चिकन के लिए भी बनाना स्टार्ट करना पड़ेगा। देखो पिग वाला सबसे परफेक्ट रखा है मैंने, एकदम परफेक्ट है, गेट के जस्ट साइड में है। ओ बच गया भाई, ग्लिच हुआ था भाई। हाँ मेरे को कुछ एक मिनट सेव कर लूँ पहले, एक बार सेव कर लूँ पहले, सेव जरूरी है भाई, लाइट बहुत जल्दी चली जाती है। हाँ तो पिक वाला पार्ट मैंने इसलिए यहाँ पर रखा है कि बाई चांस अगर जैसे पिक्स मर गए, अब मेरे को उनके मटेरियल उठाना, मटेरियल उठा के गाड़ी यही लगाना, यहाँ से सीधा निकाल दूंगा वन गो में और सीधे जाके बर्गर किंग में अपन सेल कर देंगे। तो अपन उस हिसाब से प्लान कर रहे हैं कि अपने को कहीं से भी निकलने में टाइम ना लगे। बाउंड्री इधर की थोड़ी सी मैं रेडी कर देता हूँ एंड उसके बाद अपन लगाने वाले हैं यहाँ पे चिकन कुक। हाँ चिकन कुक लगाने वाले हैं, बड़े वाले चिकन कुक लगाने वाले। पहले मैंने सोचा था बान टाइप का कुछ बनाएंगे, बट उसको मैं बनाऊंगा बान जैसे ही बनाऊंगा, लेकिन उसके अंदर जो चिकन कुक रहेंगे ना वो बेसिकली अंदर ही रहेंगे, मतलब चिकन कुक के अंदर ही चिकन रहेंगे, उनको बाहर ओपनली नहीं घूमने दूंगा, क्योंकि उनको मैनेज करने में काफी प्रॉब्लम होती है और उनके अंडे घास में दिखते भी नहीं है। इस कारण से मैं सोच रहा हूँ जो चीज बना रहा हूँ परफेक्टली बनाया जाए, उसमें कोई गड़बड़ी नहीं की जाए। एंड यहाँ से भी मैं ले लेता हूँ फटाफट से थोड़े से और प्लैंक।
मैं ज़्यादा प्लैंक यूज़ नहीं करूंगा क्योंकि मेरे को अभी चिकन वाला बनाना है और मैं सोच रहा हूँ थोड़ा दूर बनाऊंगा। तो देखो चिकन का जो फेस होगा, चिकन के जो कुक के फेस होंगे वो इस साइड होंगे, जो काउ फैक्ट्री होगी वो इस साइड होगी, या तो फिर मैं सोच रहा हूँ इसको लंबा खींच के ऐसा करूंगा जिससे एल शेप में हो जाएगा ये, या तो फिर यहाँ से लंबा खींच दूंगा। एंड जो फैक्ट्री अपन ने बनाई है सेम ऐसी रहेगी, लेकिन इसमें कुछ चीजें और ऐड करनी बची थी, जैसे मैंने लास्ट एपिसोड में बताया, वो सारी चीजें अपन करने वाले हैं। ऑलराइट, तो यहाँ पर जितने प्लैंक्स है मैं एक काम करता हूँ, प्लैंक्स नहीं वो वुड है उसको हटा देता हूँ। एंड यहाँ पे मैं अब धीरे धीरे कंस्ट्रक्ट करना स्टार्ट करता हूँ। अब मैं क्या सोच रहा हूँ ना, जब कंस्ट्रक्ट कर ही रहे तो थोड़ा स्टाइलिश तरीके से थोड़ा कंस्ट्रक्ट करते हैं ना, थोड़ा मतलब मस्त मजा आना चाहिए। आई थिंक सो थोड़ा सा और अंतर कर सकते हैं, नहीं ठीक है मेरे हिसाब से इतना ठीक है। एक एक करके लगा के देखते पहले क्या होता है। उसके लिए मैं सोच रहा हूँ ना थोड़ा सा प्लेटफॉर्म ऐड किया जाए, व्हाट आई एम थिंकिंग। तो इसको थोड़ा सा नीचे कर देता, ये परफेक्ट है, आई थिंक सो परफेक्ट है ना। हाँ ठीक है, यहाँ पे तो आ जाएंगे चिकन, एक दो। चिकन कुक मैं यूज़ करने वाला हूँ भाई, जो प्री बिल्ड आता है वही वाला, जिसमें से सबसे बेस्ट रहता है ये वाला। और इसके लिए कितनी लोकेशन चाहिए, कितनी, इतने में हो जाएगा क्या? तो कम ऑन, इसको नीचे लगाना पड़ेगा क्या? ऐसा कुछ फंडा है क्या? लेट मी चेक गाइस इसको कैसे करते हैं। बट अगर नीचे करना पड़ेगा ना तो मेरी जितनी भी प्लान से बर्बाद हो जाएगी। चलो देखते फिर भी, रिस्क ले सकते थोड़ा सा, थोड़ा सा लेंगे, ज़्यादा नहीं। और यहाँ पे चल के मैं थोड़े से और लगा देता हूँ, जैसे एक इधर लगा देता हूँ, भी उठा के इधर कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे मैं जाता हूँ और एक और फाउंडेशन लगा देता हूँ। चलो एक बार ट्राई आउट करने में क्या जाता है, अगर परफेक्टली हो गई ना तो भाई बहुत तगड़ा बन जाएगा, भाई बहुत तगड़ा बनने वाला है फिर। अब मैं क्या सोच रहा हूँ ना, एक बार ये चिकन वाले को मैं लगा के देखता हूँ, लग जाए यार, बस मजा आए, कसम से मजा आ जाएगा। आई थिंक सो नहीं लगने दे ना, बर्बाद हो गया मेरा, ये जमीन पे ही लगेगा। चलो एनीवेज गाइस, एनीवेज चलो फिर जमीन पे लगेगा तो फिर ये वाला जो मैं सोच रहा था ना, ये, ये नहीं होगा, इसको फिर हटाना ही पड़ेगा। ठीक है, मेरे तीन तीन प्लैंक बर्बाद हो गए, चलता है आज के लिए तो इतना गड़बड़ी चलता है। चलो फिर तो इसको क्या है, बाउंड्री से मैं कर दूंगा। तो एक काम करते हैं, इन सबको साइड कर देता हूँ फिर मैं। अब मैं समझ गया करना क्या है, अब वैसा करके मैं सोच रहा हूँ बाउंड्रीज बना देता हूँ, दैट वुड बी गुड, समझ रहा हूँ। तो यहाँ पे जितने प्लैंक्स है इसको साइड कर देते हैं। देखो मुर्गी वाला जो एरिया है ना, प्रॉपरली अपने को साइड करना ही पड़ेगा, उसके अलावा ऑप्शन ही नहीं है। तो व्हाट आई एम थिंकिंग सबसे कोने तक जाता है धीरे धीरे, यहाँ तक ठीक है ना मेरे हिसाब से। अब एक चीज़ यहाँ पे ध्यान रखना है कि जो सेकंड कुक लगाना है ना, उसमें थोड़ी सी गैप होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे बीच में जो एरिया होता है ना, वहां से अंडे निकाले जाते हैं, इस कारण से। तो अपन एक काम करेंगे, इसको भी एकदम परफेक्टली यहीं पे फिट कर देते। I think this is good. थोड़ा सा और पास कर सकते हैं क्या, थोड़ा सा और, इतना ठीक है मेरे हिसाब से। देखो अपना परफेक्टली हो चुका है, इतना ही काम करना था अपने को। ये तीन बड़े बड़े चिकन कुक्स लगा दिए अपन ने, और यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ चिकन ही रहेंगे, और सब में मैं सिर्फ दो दो चिकन ही छोड़ने वाला हूँ, ज़्यादा नहीं, सिर्फ दो दो। और यहाँ पे एक बेंच सिस्टम भी लगाने का सोच रहा हूँ, तो वो बेंच भी अपन लगाएंगे, बढ़िया सेक्सी सा बेंच लगाने वाले हैं, ठीक है। मतलब सारी चीजें करेंगे, थोड़ा सा एकदम एस्थेटिकली अपन अच्छा करने का ट्राई करेंगे। एंड इसमें लगने वाला है मेटल, वैसे तो वुड प्लैंक की जरूरत पड़ेगी, वो तो अपन फटाफट से लगा देते हैं। ओ माय गॉड, वुड तो काफ़ी लगेगा।
भाई साहब अबे वुड काफ़ी लगेगा, मैं तो हलवे में लेकर आया हूँ मैं एकदम। अबे सच में बहुत लगने वाला है, मैंने मजाक मजाक में बोल तो दिया तुम लोगों को बना दूंगा, बट भाई बहुत वेट लगने वाला है। चलो एनीवेज कोई नहीं, कर तो देंगे अपन इसको, फटाफट से रेडी करता हूँ फिर आप लोग से मिलता हूँ, क्योंकि ये बहुत ही तगड़ा होने वाला है। ऑलराइट गाइस, गुड मॉर्निंग हो चुकी है। देखो रात तक मैंने बहुत सारे काम कर लिए जो कि मैंने नहीं दिखाया, बट मैं आपको बता देता हूँ फिर भी बहुत सारा काम कर चुका हूँ। यहाँ पे बाउंड्री लगा दिया है एंड कुछ जो प्लैंक प्लैंक की कमी हो रही थी वो सारी की सारी चीज़ें रात में ले आया, क्योंकि वो देखने में मज़ा नहीं आ रहा था, तो मैंने सोचा उसको मैं नहीं डालूंगा वीडियो में। बाकी चीज़ें मैं सारे के सारे ले आया फटाफट से। अब इसको रेडी करते हैं और चिकन्स को यहाँ पे शिफ्ट करते हैं, क्योंकि मेरे को चिकन्स भी लेकर आने हैं। तो फटाफट से इसको रेडी करते हैं। बाहर की बाउंड्री से पहले अंदर की चीज़ें मैं रेडी कर देता हूँ। एक काम करता हूँ फटाफट से, आजा मेरे भाई, फटाफट से इसको रेडी करते हैं। और इसमें सोच रहा हूँ थोड़ा सा अच्छा कलरिंग कर सकते हैं, क्योंकि जो चिकन कुक है ये वाला भी पेंट हो सकता है, तो वो चीज़ भी अपन करने का ट्राई करेंगे। कुछ नया ऐड करते हैं, कुछ नया ऐड करते हैं, मज़ा आ जाएगा। एंड धीरे धीरे ये रूपरेखा ले रहा है ranch, धीरे धीरे ले रहा है। बहुत सारी चीज़ें अभी तो करनी है भाई। अभी तो गाड़ी खरीदने का इस एपिसोड में बोल रहा था, लेकिन भाई टाइम नहीं बचा, क्योंकि लगभग डेढ़ घंटे के ऊपर मैं खेल चुका हूँ और अभी भी मैं खेल ही रहा हूँ इसको, क्योंकि छोटी छोटी चीज़ करने में काफ़ी टाइम लगता है। स्टैक खुद को ही करना पड़ता है, स्टैक करने में भी टाइम लगता है, बट ठीक है, उसका ही तो मज़ा है इस गेम में, नहीं तो फिर क्या ही मज़ा है। ऑल राइट, तो यहाँ पे जितने प्लैंक चाहिए उतने लगा देता हूँ। अरे ऐसे अच्छा तो मैं गाड़ी अंदर लगा देता हूँ, ज़्यादा बेटर है। ठीक है, थोड़े बहुत ही प्लैंक लग रहे हैं, उतना कुछ लोड नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी मैं दो भर चुका हूँ, इतने ही लगेंगे। और शायद मैंने मेटल भी लेकर आया हूँ, मेटल भी लगेंगे, फिफ्टी टू मेटल्स लगेंगे, तो मैं थोड़ा सा ज़्यादा लेकर आऊँ, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा ज़्यादा, क्योंकि मेरे को थोड़ा सा लाइटिंग की व्यवस्था भी करनी है इस कारण से। ओके, ये पूरा फिल हो चुका है, फोर्टी फोर, फोर्टी एट, और ये वाला पार्ट मैं फटाफट से फिल करता हूँ एंड then उसमें लगाते हैं मेटल। एक मिनट, ये उठ क्यों नहीं रहा? अच्छा, इधर वाले पहले उठाने पड़ेंगे, चलो कोई नहीं, इधर वाले उठा लेते हैं। और मेरे को बाहर की बाउंड्री भी कब प्रिपेयर करनी है भाई, बहुत काम है यार यह तो। ऑलराइट, तो यहाँ पे भी मैं लगा देता हूँ। बट एक चीज़ देख रहा हूँ, ग्राफिकली घास कितनी प्यारी लग रही है भाई। भाई तुमको नहीं लगता कि इस बार ranch थोड़ा सा मतलब ग्राफिकली अच्छा कर दिया है? मतलब ग्राफिकली तो भाई मैं तारीफ कर ही रहा हूँ इस गेम की, बट कुछ जगह जो डार्क है वो कुछ ज़्यादा ही डार्क है, कुछ जगह लाइट है तो कुछ ज़्यादा ही लाइट है। मतलब क्या तो ऐसा लग रहा है कि मिर्च ज़्यादा ही डाल दी और बटर चिकन उतना कुछ खास बना नहीं। कभी लगता है कि मिर्च ज़्यादा हो गई, कभी लगता है नमक ज़्यादा हो गया। सौ हो चुके, सौ इधर हो चुके। अब डालते हैं फटाफट से मेटल्स और इसको रेडी करते हैं। वैसे एक काम करता हूँ मैं, मेटल रेडी डाल देता हूँ, उसके बाद है ना बाहर की फेंस पे काम करते हैं। तो ये पहला रेडी नहीं हुआ <laughs> मेरे को लगा रेडी, अच्छा रखा तो है इतने सारे, ठीक है ठीक है, मेरे को स्टोर रूम की रिक्वायरमेंट होगी। चलो पहला रेडी हो रहा है, ये पहला कुक रेडी हो चुका, ये दूसरा कुक रेडी हो चुका और ये तीसरा कुक नहीं हुआ रेडी। क्या बात करूँ, कुछ कमी रह गई इसमें। चलो ऑलराइट गाइस, तीनों कुक रेडी हो चुके हैं। अब मेरे को इसका सिर्फ फेंस पे काम करना है, तो फटाफट से फेंस भी लगा देते हैं, एक इधर एक इधर। यार एस्थेटिकली सही है कि नहीं? हाँ ठीक है, एस्थेटिकली भी सही है, मस्त लग रहा है, एकदम चकाचक लग रहा है।
एंड इस पे लगा देते थोड़े से प्लैंक एंड इधर से उठाते थोड़े से प्लैंक इधर, थोड़े से इधर। और हाँ मैंने दो गेट रखे, मैं सोच रहा था तीन गेट रखने का, फिर मैंने सोचा दो गेट इज़ मच मोर इस जगह के हिसाब से। चलो इसको भी लगा देते हैं एंड इसको भी पूरा फुल फुल टू प्रिपेयर कर लेते हैं। अब तुम लोग बोलोगे बेंच कैसे बनाओगे यार, तुम बेंच बोल रहे थे बेंच बनाओगे, तो गाइस बेंच भी मैं बनाने वाला हूँ, रुक जाओ गाइस। एक्चुअल में क्या है ना, एक मिनट में अंदर कैसे आ गया, रुक जाओ भाई, ऐसे चलते हैं। चलो थोड़ा सा उस साइड का भी मैं रिपेयर कर देता हूँ, पूरा बना देता हूँ। यार मैं सोच रहा हूँ ना बाउंड्रीज भी रेडी कर ही देता हूँ, क्योंकि भाई करना तो है ही। इसको भी कर देते हैं एंड इसको भी कर देते हैं। कहीं से भी मुर्गियाँ नहीं निकलनी चाहिए, बाई चांस मुर्गियाँ बाहर निकलती है तो भी तो भी कोई बाहर नहीं आना चाहिए। चलो इसको भी रेडी कर दिए। इस साइड का रेडी हो चुका है, बस उस साइड का मैं रेडी करूंगा और मेरा काम खत्म हो जाएगा। थोड़ा सा कलर करने का ट्राई करते हैं और अच्छा लग रहा है। तुम लोग बताओ, कमेंट करके बताओ तुमको कैसा लग रहा है। कुछ कुछ चीज़ें आप स्टैटिकली सही हो रही है, अब धीरे धीरे अपन इसको प्रॉपरली मैनेज्ड करके बनाएंगे, एकदम मैनेज्ड। और जितने भी ये चिकन कुक्स है उसमें सिर्फ दो दो मुर्गियाँ होगी और उनके अंडे होंगे, क्योंकि ज़्यादा कर दूंगा तो फिर ये लैग हो जाएगा। ऑलराइट, तो अब थोड़ा सा बेंच बनाने का ट्राई करते हैं। तो यस, मैं एक बेंच बनाने वाला हूँ यहाँ पे, तगड़ा सा बेंच, एक इधर, अच्छा दिखने के हिसाब से बना रहा हूँ, ठीक है। ये मत बोलना कि बकवास बना रहा है, बहुत सही बनाऊंगा, मज़ा आ जाएगा तुमको देखने मज़ा आ जाएगा। आ, यहाँ पे एक लगा देते हैं एंड यहाँ पे भी एक लगा देता हूँ। बढ़िया सा बेंच बनाएंगे अपन, ठीक है, एकदम तगड़ा बेंच। हालांकि उसमें बैठ नहीं सकते, बट दिखने के लिए एस्थेटिकली देखा जाए तो अच्छा दिखेगा, बट लुक वाइज भी अच्छा आएगा। ऑल राइट, तो बेंच का अपना बैठने का तो हो गया। अब इसमें लगाने वाले हैं अपन पीछे प्लैंक, ठीक है, प्लैंक नहीं, ये वुड लगा दूंगा दो, एक इधर और एक इधर, इसके ऊपर जस्ट इसके ऊपर लगा देंगे। एक सेट और लगा दूंगा तो बेंच दिखने में काफ़ी अच्छी लगेगी। हाँ, ये इसलिए मैंने लॉक्स रखे हुए क्योंकि मेरे को थोड़ा एस्थेटिकली भी अच्छा बनाना है भाई। Ranch मैंने खेला हुआ है तो मैं सोच रहा हूँ एस्थेटिकली अपने को थोड़ा सा अच्छा, मतलब परफेक्टली डिजाइंड हो। Okay, this is perfect. And इसको मैं यहाँ पे रख सकता हूँ, नहीं रख सकता, आई थिंक सो रख सकता हूँ। ऑलराइट, तो एक हो चुका है, मेरे को एक और चाहिए, बट सिंगल कैसे होता है यार, इसमें स्प्लिट सिस्टम है नहीं। ऑलराइट गाइस, हमारी एक क्यूट सी बेंच जो कि थोड़ी टेढ़ी मेढ़ी लग रही है, बट इसको मैं रुक जाओ ठीक करता हूँ, ऐसा नहीं होगा। अरे यार ये सिंगल सिंगल नहीं हो पाएगा फिर से। ओ कम ऑन, ये गलती कर दी। चलो ठीक है, कोई नहीं, इसको मैं कर देता हूँ धीरे धीरे। ओके, ये हो चुका है। अरे यार मेरे को और प्लैंक काटने पड़ेंगे यार, मैं एक, एक सेटिंग का बनाने के चक्कर में मेरे को बहुत काम करना पड़ रहा है भाई, क्या करे। चलो ठीक है, काट देता हूँ, दो, दो ही तो कट करने मेरे को, हो जाएगा परफेक्टो। ऑलराइट गाइस, फाइनली फाइनली इसको मैं यहाँ लगा देता हूँ, ठीक है। ऑलराइट गाइस, फाइनली हमारा जो चिकन कुक है वो रेडी हो चुका है। ये आपके सामने है, ये चिकन कुक्स है, तीन चिकन कुक्स। और मैंने थोड़ा डिस्टेंस इसलिए भी दिया है क्योंकि बाई चांस सपोज करिए मेरे को अंडे निकालना है तो ये अंडे यहाँ से निकाले जाते हैं डायरेक्ट और यहाँ से डायरेक्ट अंडे निकाले जाते हैं। तो थोड़ा सा मैंने स्पेस रखा है, हल्का सा, ज़्यादा नहीं, बट थोड़ा सा स्पेस रखा है जिससे फटाफट से मैं अंडे निकाल सकूँ। अब ये तो बात हो गई ये अंडों की, और ये हो गई बात मुर्गियों की। अब चाहिए अपने को क्या, खुद सोचो, हमको चाहिए एक फीडर, बिना फीडर के यहाँ पे काम नहीं चलने वाला, तो उसको हम नेक्स्ट एपिसोड में करने वाले। अभी मैं यहाँ पे कुछ भी शिफ्ट नहीं कर रहा हूँ, अभी हम बाद में शिफ्ट करेंगे क्योंकि हमको मुर्गियाँ खरीद के लाना है। सो गाइस आज के एपिसोड में बस इतने रखते हैं। Thank you so much for watching this video. Video अच्छा लगा तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना और भाई को सपोर्ट करो। और दूसरे रेंज के जो एपिसोड देख रहे हो ना वो भी देखो। और हाँ, हम रात में आजकल माइनक्राफ्ट खेलते हैं, तो माइनक्राफ्ट देखने का मूड है, देखना पसंद है तो आ सकते हो। सर्वर से रिलेटेड काफ़ी लोग बोल रहे थे कि सर्वर की आईपी दो, बट हमारा जो सर्वर है वो पेड सर्वर है, तो उसमें हम लोगों ने काफ़ी कम लोग का ही करके रखा है, नहीं तो ज़्यादा पे वो लोड नहीं ले पाता है, तो हमारी लाइव स्ट्रीम पूरी ख़राब हो जाती है। तो इसी कारण से हम लोग सर्वर पिंग नहीं दे रहे। आई होप यू अंडरस्टैंड. बाद में जाके अच्छा बड़ा सर्वर ले लेंगे तो उसके बाद तो हम इन्वाइट कर सकते हैं, बट इनिशियल पे नहीं कर सकते। सो मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय बाय।